नमस्कार, मैं हूं सोनू और आप देख रहे हैं Media Darshan अखबार का यूट्यूब चैनल। दिन भर की बड़ी खबरों में आपका स्वागत है। जीआरपी ने चेकिंग अभियान के दौरान गया मेमो पैसेंजर से 17 लीटर शराब बरामद किया है। आपको बता दें कि sasaram जीआरपी ने गुरुवार को जीरो तीन अड़तीस चार गया मेमो पैसेंजर ट्रेन से 17 लीटर शराब बरामद की है। इसकी जानकारी जीआरपी थाना अध्यक्ष के एम खान ने दी। उन्होंने बताया कि विशेष चेकिंग अभियान चलाया जा रहा था। इसी दौरान काले बैग में 22 पीस 500 एमएल और दो उजले रंग के झोले में 34 पीस 180 एमएल की बोतल बरामद हुई। उसे जब्त कर आगे की कार्रवाई की जा रही है। अभियान में पिंटू कुमार चौधरी, मोहम्मद शहजाद आलम, फूल बाबू शामिल रहे। योजनाओं की राशि हड़पने के मामले में अफसरों ने जांच किया है। आपको बता दें कि काराकाट इटवा बाल के समीप एक ही जमीन पर चार तरह की योजनाओं का संचालन दिखा राशि हड़पने के मामले की जांच पटना और जिले से आए अधिकारियों ने गुरुवार को की। पशु और मत्स्य के विशेष सचिव हिमांशु कुमार राय, उप सचिव मुकेश कुमार, मुकुल मत्स्य निर्देशक निषाद अहमद, डिप्टी डायरेक्टर विपिन शर्मा, जिला मत्स्य डीएफओ इकबाल अंसारी और औरंगाबाद मत्स्य DFO Satyendra Ram, junior engineer Ramesh ने स्थल पर पहुंचकर विस्तृत रूप से जांच की। अधिकारियों ने बताया कि बहुत ही गंभीर मामला है। एक ही जमीन पर चार सब्सिडी हड़प ली गई है। अधिकारियों ने बताया कि अमीन के चलते जांच अधूरी रह गई। सीओ को जमीन मापी के लिए अविलंब अमीन बहाल करने का निर्देश दिया गया है। चूल्हे की चिंगारी से निकली आग ने आठ घरों को जलाकर राख कर दिया। मामला कोचस थाना क्षेत्र के कुचिला के करघर रजवाहा के किनारे झोपड़ी बनाकर रह रहे आठ महादलित परिवारों का आशियाना गुरुवार को जलकर राख हो गया। आग लगने के कारण मुन्ना मुसहर के घर में खाना बनाने के दौरान निकली चिंगारी बताया जाता है। अग्निशामक दल और स्थानीय लोगों के सहयोग से घंटों बाद आग पर काबू पाया गया। वहीं पीड़ितों में मुन्ना मुसहर, संजीव मुसहर, गुड्डू मुसहर, बुलाकी मुसहर, दशरथ मुसहर, हनुमान मुसहर, हलखोरी मुसहर, नचक मुसहर शामिल हैं। पीड़ितों ने बताया कि आग लगी के दौरान घर में रखे कपड़े, बर्तन और खाने पीने की सारी सामग्री जलकर राख हो गई है। पीड़ितों ने बताया कि इसकी सूचना स्थानीय पुलिस और सीओ को दे दी गई है। लगातार जिले में बिजली तार चोरी का मामला सामने आ रहा है। मामला नौहट्टा थाना क्षेत्र से दो किलोमीटर की दूरी पर ढाई किलोमीटर तक का 33 केवीए तार चोरों के द्वारा चोरी कर लिया गया है। वहीं मामले को लेकर सहायक अभियंता रवि रंजन कुमार ने थाने में एफआईआर दर्ज कराई है। एफआईआर के अनुसार नौहट्टा पावर सब स्टेशन से बौलिया पावर सब स्टेशन में आने वाला तार डबुआ मोड़ से बेरकी तक गायब हो गया। 27 पोल का तार चोरों ने काट लिया है। सुबह बिजली कर्मियों के साथ अधिकारियों ने भी जांच की। सहायक अभियंता ने बताया कि तार की कीमत दो लाख अड़सठ हजार एक सौ पंचानवे रुपया है। नौहट्टा पावर सब स्टेशन को फिलहाल दूसरे माध्यम से बिजली आपूर्ति की जा रही है। थाना अध्यक्ष जितेंद्र यादव ने बताया कि एफआईआर दर्ज कर जांच की जा रही है।
केंद्र सरकार के नीतियों के खिलाफ महागठबंधन कार्यकर्ताओं ने करगहर प्रखंड मुख्यालय पर दिया धरना। 2024 में देश की सत्ता से भाजपा को उखाड़ फेंकने का लिया गया संकल्प। आपको बता दें कि प्रखंड मुख्यालय पर महागठबंधन के कार्यकर्ताओं ने एक दिवसीय धरना का आयोजन किया। धरने में महागठबंधन कार्यकर्ताओं और नेताओं ने कहा कि केंद्र सरकार की गलत नीतियों के चलते देश में महंगाई, बेरोजगारी और भ्रष्टाचार चरम सीमा पर है। महंगाई के चलते आम जनता त्रस्त है। इसके बावजूद केंद्र सरकार देश को धर्म के नाम पर बांटने का काम कर रही है। संस्थाओं का निजीकरण किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार बिहार के साथ सौतेला व्यवहार कर रही है। अगर केंद्र सरकार की नीयत साफ होती तो बिहार जैसे पिछड़े राज्य को विशेष राज्य का दर्जा जरूर दे सकती थी। धरना में शामिल जदयू प्रखंड अध्यक्ष मनोज कुमार सिंह, जदयू नेता गुप्तेश्वर सिंह, भाकपा महामंत्री महेंद्र प्रसाद गुप्ता, राजद प्रखंड अध्यक्ष शकील अहमद, सुशील कुमार मिश्रा, वहीं तमाम कार्यकर्ता मौजूद रहे। बाकी तमाम आप ऐसे ही खबर देखने के लिए हमारे साथ बने रहिए। तब तक के लिए दीजिए इजाजत। धन्यवाद।